क्या हाल है भाई लोग, स्वागत है SUMiT GUPTAGAMiNG में। एक नया सीरीज़ लेके आया हूँ, camper free videos best players के साथ। पार्ट टू है ये और अपोनेंट है एल मैग्निफिको। सारे एपिक्स कैरेक्टर हैं इसके पास। शुरुआत लिंक से, मैंने Helga लिया है। अगर नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल नोटिफिकेशन दबाइए जिससे मेरे नए वीडियोस मिस नहीं कर पाओगे आप लोग। और लिंक्स ख़त्म। चलते हैं अगले अपोनेंट की तरफ। मेरा कहने का मतलब है अपोनेंट के अगले हीरो की तरफ, जो कि है Midnight, blessed by light, fight. ये डायमेंशन शिफ्ट मिडनाइट का बहुत एनोइंग लगता है। Helga आफ्टर लाइफ में बैकवर्ड शाइनिंग डैश ट्राई करना चाहिए था, गलती हो गई। लगभग हरा ही दिया था मिडनाइट को, लेकिन यहाँ पे मेरी Helga ख़त्म है। अगला है Sarge. फिलहाल प्लान ऑफ पेन नहीं है। फाइट, क्रिटिकल हिट, रिमूवल, बहुत ही भयंकर डैमेज है क्योंकि कॉन्फिडेंस है पर्क उसका फॉर the chancellor.
और प्लस थर्टी फाइव परसेंट के ऊपर बोनस डैमेज भी है, हेल्थ लो है उसका इसलिए। और मेरा Sarge ख़त्म, बहुत बढ़िया। KIBO बची है आखिरी, देखते हैं कि KIBO से हरा पाते हैं कि नहीं, क्योंकि उसकी आखिरी Player भी KIBO ही है। फाइट, आप अटैक से शुरुआत। KIBO का भी डैमेज काफ़ी अच्छा है। छः कार्ड्स बचे हैं लेवल इलेवन पे KIBO को ले जाने के लिए दोस्तों। बहुत जल्दी KIBO का लेवल इलेवन हो जाएगा। एक और हिट, यस। चलिए मिडनाइट खत्म, लेकिन देखिए उसने कितना डैमेज किया है दो कॉन्फिडेंस लेवल पे फॉर the chancellor. Midnight और KIBO का पर्क वो सेम है, लेकिन नाम अलग है। KIBO का कॉन्फिडेंस है, मिडनाइट का फॉर the chancellor है। चलिए इसने कॉन्फिडेंस ही चुना है। दोनों का आखिरी KIBO, आखिरी प्लेयर्स। फाइट, ब्लॉक ब्रेक, फ़ायदा हुआ मुझे। अनप्रेडिक्टेबल थाउजेंड कट्स इस्तेमाल किया मैंने, क्योंकि मेरा हेल्थ बहुत कम था, ज़रूरी था उसका भी हेल्थ कम करने का। बेसिक अटैक ऑफ KIBO, एक और हिट, यस, ब्लॉक ब्रेक, और ये KIBO ख़त्म। चलिए बहुत ही क्लोज मैच था, शायद मैं ये मैच हार जाता, लेकिन KIBO के ब्लॉक ब्रेक ने मुझे बचा लिया। बहुत कोई बोलते हैं कॉन्फिडेंस यूज़ करो, इसलिए मैं कॉन्फिडेंस यूज़ नहीं करना चाहता हूँ। मैं परसिस्ट करता हूँ शैडो सुपरमेसी और अनस्टॉपेबल ऑनस्लॉट से, क्योंकि कभी ना कभी वो आपको फ़ायदा देता ही है, और आज साबित कर दिया है। चलिए अगले अपोनेंट की तरफ चलते हैं। Seven thousand trophies, level eleven player Talib. मैंने KIBO से शुरुआत किया है, उसने Iron Clad से शुरुआत किया है। Hello Talib, fight, shadow third. देखिए सुपरमेसी ने अभी कैसे मुझे बचाया सुपरमैन पंच से। सब टैलेंट का एक अपना खूबी है दोस्तों, ये सब जानते हैं, लेकिन वो डिपेंड करता है आप किस हिसाब से उसे इस्तेमाल करते हैं। KIBO का टैलेंट ऑलरेडी उसके पास इनफ डैमेज है, उसका बेसिक डैमेज अटैक ले लो और फियर्स ऑनस्लॉट का टैलेंट ले लो, तो कॉन्फिडेंस ज़्यादा मैटर नहीं करता, क्योंकि KIBO का डिफेंस बहुत कम है, और अगर आप डिफेंस के ऊपर जाओगे तो कॉन्फिडेंस आपको एक आध ही बार बचाएगा। इसलिए मैं हमेशा अनस्टॉपेबल ऑनस्लॉट और शैडो सुपरमेसी चुनता हूँ, क्योंकि वो बहुत बार मुझे मैच जिताता है। उसका Iron Clad खत्म है, नेक्स्ट है उसकी Helga.
Fight. Heavy attack shadow supremacy के साथ एकदम अनब्रेकेबल है दोस्तों, कभी ट्राई करना आप लोग। देखिए डैमेज, इतने कम हेल्थ में भी Helga का लगभग दो हज़ार एच पी मैंने कम कर दिया है KIBO से। शैडो एक्सेलेंस, यहाँ Helga अपने आफ्टर लाइफ में और मेरी KIBO ख़त्म। कोई बात नहीं, उसने अपना काम कर दिया। अगला चुनूंगा मैं Sarge को। फिलहाल प्लान ऑफ पेन नहीं है, इसी तरह Sarge से काम चला लेते हैं। Revenge for the fallen activated है Helga आफ्टर लाइफ में, और यहाँ पे Helga ख़त्म। चलते उसके आखिरी हीरो की तरफ जो कि Sarge है। Round four, fight. Knockdown किया हैमर थ्रो से, हैवी अटैक, डैमेज देखिए। Revenge for the fallen activated है, उसका भी revenge for the fallen activated है, और हैमर थ्रो से मैं हार गया। ज़रा सा बचा हुआ था, अच्छा खेला उसने। आखिरी है क्वीन Helga, आते ही आसमान से लाइट निकालेगी। ये देखिए, फाइट। मैं जानता था कि वो कमांडर प्रेस शुरू में इस्तेमाल करेगा, इसलिए मैंने कोई अटैक नहीं किया रेंज के अलावा।
अपोनेंट्स के मूव को एंटिसिपेट करना भी बहुत ज़रूरी है कि वो क्या सोच रहा है, वो भी आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएगा। दिमाग में घुसना है आपको अपोनेंट के। बहुत अच्छा खेला ये अभी। मेरी Helga बहुत जल्द आफ्टर लाइफ में जाएगी। नहीं, चलिए उससे पहले ही हरा दिया Sarge को। बहुत अच्छा खेला इसने। आशा करता हूँ ये सीरीज़ आपको पसंद आएगी Camper Free वीडियोस की। ह्यूमिलेटिंग ऑफ कैंपर्स भी कंटिन्यू करूँगा, वीडियो शॉर्ट करके रखूँगा। चलिए अगला है level twelve dragon, seven thousand trophies. KIBO से शुरुआत किया हूँ मैं, उसने जैक बुलवर्क से। चलते हैं गेम प्ले की तरफ। राउंड वन फाइट। ग्रैब किया, अप अटैक, डैमेज देखिएगा। बुलवर्क का भी जो डिफेंस है बहुत अच्छा है। ब्लॉक ब्रेक, फायदा हुआ। ये देखिए बुलवर्क ख़त्म। बहुत ही लाजवाब KIBO का डैमेज है। चलते हैं अगले हीरो की तरफ। बिल्कुल Azuma, level twelve Azuma the Felcher. शुरुआत रोलिंग वेब से करूंगा क्योंकि शैडो बार फुल है। देखिए सक्सेस हो गया, हमेशा सक्सेस होता है अजुमा के खिलाफ ऑब्वियसली, क्योंकि या तो वो शुरुआत करेगा रेंज अटैक से या फिर नागिनाटा मूव से। बैक अटैक, लो अटैक। शायद ये राउंड, जी हाँ, कि वो यहाँ हार गई है। अगला लूँगा Helga को। रीज़न जानते हैं क्योंकि अजुमा है, shadow specialist, blessed by light, fight. Azuma को अगर मास्टर कर लिया जाए तो उससे बेहतर कोई कैरेक्टर नहीं है, क्योंकि अटैक डैमेज उसका लगभग KIBO के जितना ही है, सिर्फ दस अटैक डैमेज कम होगा। डिफेंस भी अच्छा है, लेकिन यही है कि कोई ब्लॉक ब्रेक जैसा टेक्निक नहीं है। आपको शैडो मूव पर डिपेंड रहना होगा अजुमा के। शैंग वगैरह के खिलाफ काफ़ी अच्छा काम करेगा, Sarge के खिलाफ भी। चलिए यहाँ पे अजुमा ख़त्म है। अगला है लेवल ट्वेल्व का Iron Clad, round four, blessed by light, fight.
Iron Clad का ये एड्रेनालिन मूव जो ग्लोइंग फिस्ट है, Iron Iron फिस्ट की याद दिलाता है। नेटफ्लिक्स का सीरीज़ Iron फिस्ट। बताना चाहूँगा मैं मूवीज़ सीरीज़ छोड़ता नहीं हूँ दोस्तों, सब देखता हूँ। मेरा सबसे फेवरेट जो दिल के करीब है वो है ब्रेकिंग बैड, उसके बाद Game of Thrones. Sense eight एक नेटफ्लिक्स का सीरीज़ है, अगर नहीं देखे हो तो ज़रूर देखना, काफ़ी अच्छा सीरीज़ है। उसमें हमारे इंडियन स्टार भी है उस सीरीज़ में। और यहाँ पे Helga ख़त्म है, बहुत अच्छा खेला इसने Iron Clad के साथ। आखिरी है Sarge, revenge for the fallen की मदद से हराना चाहूँगा इसे। उसने इटर्नल स्टबर्ननेस चुना है दोस्तों। वाओ, डैमेज देखिए। चलिए revenge for the fallen activate हो गया है। एक आध क्रिटिकल हिट और वो ख़त्म। चलिए रिवेंज फॉर the fallen और Iron Clad ख़त्म। बहुत अच्छा गेम प्ले था ये, आशा करता हूँ पसंद आया होगा दोस्तों। ये सीरीज़ भी आशा करता हूँ कि पसंद आए। मिलूँगा अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए ध्यान रखना, ख्याल रखना अपना भी, सबों का भी। लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर अब तक नहीं किया हो तो। Thanks for watching, good bye.